ध्रमशाला बादार इस्तीत महापावर कैम कार्याले पर भाजपा पारशदों की बैठक महापावर सीता राम जैस्वाल के अध्याष्टा में संपन हुई बैठक में 24 फरवरी को किसान रैली में परधान मंतरी नरेद मोदी की उपस्तिती में रैली को एतिहासिक बनाने के संबन में चर्चा की गई तथा अनरोध किया गया कि भारी संक्या में महानगर के नागरिकों को पारशद अपने साथ लेकर रैली में समलीत हों साथी भारी संक्या में लोगों को उपस्तित होने के लिए अनुरोध भी करें बैठक का संचालन पार्शाद रिशी मुहन वर्मा ने किया जो वर्मा ने किया है जो मॉदेजी के मंच पार्शाद अच्छाद दो वाया है कर दो बाद जाएगा और जो साइड वाली पे उप्रिसान अब जाएगा उसे दीवाला अपिर वो सारे जो जाइड जाएगा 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 जाएग कि वसे निया कि रिया हुआ है यहां। जान के लिए भी बॉला जाँ है। तो दोनों समय के से करेगा पाझ़ उटाबु कि आम अचा हुआ है। ऑचा हो पड़त में हुआ है। यंने पर दोनyear fantasy, को बहुत्य जाएँगे प्रत्वार ब्रत्वारा कुष्या है जाने की को सऺभढ में, क्विल जाएँगे क्यां समय जाना उड़ाराथा जे हैंगे जिसमें सभी बर्गों को लोगों को बुलाए गया है मोदी जी फटलाइजर मैदान में 24 तारीक को 11 और 12 के बीच में आए गया है इसी सम्मन्द में तैयारी बैठक के लिए हमारे सभी समानित पारसद यहां पर बैठे हैं और हम लोग आपसे बात कर रहे हैं कि भारी से भारी संक्या में इस रैले में सहर बास्यों की सहभाइकता हो और ज्यादा सा ज्यादा है यहाँ पर हर समाज के लोग बैपारी हैं, डॉक्टर हैं, वकील हैं, सिक्षक हैं यह सभी लोग उसमें भारी संक्या में जाएं, किसानों को भी हम लोगा मंतित कर रहा हैं कि उस मिटिंग में आप लोग आई हैं और देश के लिए भारते जनता पार्टी ने जो जो कामे किया है, वो एतिहासिक है, सुतनता के बाद से आज तक मुधिजी ने पांच पुसरसलों में जो विकास किया है, वो पीछे के छट दस्कों में भी नहीं हो पाया है और सबसे बड़ी बात बेपारियों के लिए खुसी की है, कि बेपारियों की चीर परचित मांग थी, कि आज की शीमा पांच लाग की जाए, उसको भी हमारे मुधिजी ने सिवकारा है, और एक बेपारियों को बहुत बड़ा सम्मान दिया है जी एस्टी में एक सुधार किये गए हैं, जिससे बेपारियों समाज में भी काफी खुसीों की लहर है, और हम कैसे पुना मुधिजी को सत्ता में बैठाए हैं, इसके लिए हम लोग जोड़ सोट से लगे गए हैं आज दुनिया में अगर कोई एक नत्रुत दिखता है, पूरी दुनिया मुधिजी पर आसानुईत है, मुधिजी दुनिया के सर्मान नेताओं में से आज है, भारत का स्रमान बढ़ा है, हर अस्तर पर बढ़ा है, भारत में अज इस्तिर सरकार है, हमारे निवेश भी और हमें उमीद है कि मौदी जी के नितृत में भारत अपना विश्व गुरू बनेगा हम दुनिया की महान सक्थियों के रूप में आगे के आने वाले दिनों में बढ़ेंगे और अपना जो पुराना विश्व गुरू का दर्जा हासिल करने में मौदी जी का पुरा साजोग मैं इसराइली में आने के लिए सहरवासियों को हम अंतित करता हूं, हमारे पारसद लोग इसमें जुटे हुए हैं और हमारे उमीद है कि हर पारसद अपने अपने च्छतर से भारी संख्या में यहां के समाज के लोगों को लेकर इसराइली को सफल बनाने में अपनी महत्त